Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा एक हाथ से लाठी को पकड़ के figure eight spin कैसे किया जाता है। तो फिर सीखने के लिए वीडियो को देखते रहिए। तो अगर आपको ऑलरेडी नानचाऊ का figure eight spin आता है then ये स्पिन आपके लिए बहुत ईजी होगा। और प्रैक्टिस करने से पहले आप हाथ का रिस्ट का जो है वार्म अप ज़रूरत थोड़ा कर लीजिएगा, वरना आपको चोट लग सकता है। अब देखिए आपको टेक्निक कैसे करना है। आपको लाठी के बिल्कुल बीचों बीच पकड़ना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप थोड़ा साइड में ही पकड़ सकते हो। उससे क्या होगा, जब आप लाठी घुमाओगे उस दौरान लाठी का रेंज थोड़ा बढ़ जाएगा, बस यही होगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि बीच में ही पकड़िए, अगर ज़रूरत होता है then आप साइड में भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ओके। तो देखिए आपको पहले बीच में पकड़ना है। अब मैं यहाँ पर पहले राइट हैंड से घुमाऊंगा, उसके बाद लेफ्ट हैंड से दिखाऊंगा, ओके। अब आपको करना क्या, देखिए जिस हाथ से आप घुमाओगे उस साइड के पैर को आपको थोड़ा आगे रखना है, ठीक है, इस तरह। मतलब आपको सीधा ऐसे बिल्कुल खड़ा नहीं होना है, ठीक है, आपको थोड़ा इस तरह साइड होके खड़ा होना है, ठीक है। अब देखिए मुझे इस तरह साइड में लाठी को खड़ा करना है, ओके। अब यहाँ पर आपको स्टेप कैसे करना है, देखिए जब आप राइट हैंड से पकड़ेंगे उस दौरान लाठी का जो ऊपर वाला हिस्सा है उस हिस्से को आपको फॉलो करना है, then उस हिस्से को दूसरे साइड के नीचे ले जाते हुए ऊपर ले आना है, ओके। देखिए इस तरह, ओके, क्लियर हुआ। फिर से देखिए राइट साइड में था, मुझे ऊपर वाले हिस्से को फॉलो फोकस करना है, फोकस करके दूसरे साइड की तरफ डाउन करके ऊपर ले आना है, ओके, इस तरह, then रोकना है, ओके, हो गया। फिर से यहाँ पर भी सेम होगा, ऊपर वाले हिस्से को दूसरे साइड के डाउन ले जाते हैं ऊपर, इस तरह, ओके। अब इसको धीरे धीरे कीजिए इस तरह। आप देखेंगे आपके हाथ से एक शेप बन रहा है, एट बन रहा है, मतलब हॉरिजॉन्टल एट बन रहा है, या फिर इन्फिनिटी लूप का जो एक लोगो होता है उस तरह बन रहा है, ठीक है। तो फिर से देखिए इस तरह, ठीक है। अगर आप साइड से देखोगे इस तरह होगा, आप साइड में खड़े हो, then यहाँ पर आपको स्टॉप करना है इस तरह, ओके। सिर्फ आपको ऊपर वाले हिस्से में फोकस करना है, ठीक है। Then दूसरे साइड के डाउन ले जाता है ऊपर अप करना है, देखिए इस तरह, ओके। अगर मैं इस साइड में खड़ा रहता हूँ इस तरह होगा, ओके। देखिए अब इसको आपको थोड़ा थोड़ा फास्ट मतलब मतलब ये स्मूथ करते जाना है, या फिर आप कह सकते हो रनिंग करते जाना है, ओके, इस तरह। और ये आपको ध्यान रखना है कि आप जिस हाथ से घुमाओगे उस साइड के पैर को आपको थोड़ा आगे रखना है ताकि बॉडी साइड बराबर हो, इस तरह, ओके। तो आपको स्टेप स्टेप समझ में आ गया शायद।
इस तरह होगा, ठीक है। जब आप लेफ्ट हैंड से घुमाओगे बिल्कुल सेम प्रोसेस है, आपको लेफ्ट पैर को आपको सामने रखना है, ऊपर वाले हिस्से को फोकस करके दूसरे साइड में डाउन करके आप करना है, इस तरह, इस तरह, इस तरह, ओके। इस तरह से आपको प्रैक्टिस करना है। देन धीरे धीरे रनिंग करना है, ठीक। मतलब हम जब दूसरे साइड में डाउन करते हैं, मतलब हम जब ऊपर वाले हिस्से को दूसरे साइड की तरफ डाउन कर रहे हैं तभी साइड चेंज हो रहा है, है ना, इस तरह। अब देखिए, अब जो दूसरा हैंड है जिससे आप नहीं घुमा रहे हो वो आप, आप चेस्ट के सामने भी रख सकते हो इस तरह, या फिर आप पीछे भी रख सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ओके। अब जब आप इसे धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे इसका तो कुछ इस तरह दिखने लगेगा, देखिए इस तरह आपको स्पीड से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और दोनों हाथों से आपको प्रैक्टिस करना है। तो देखा आपने आपको कैसे प्रैक्टिस करना है। और कुछ चीज़ पे आपको ध्यान देना है कि आपको पहले धीरे धीरे करना है, जैसे कि मैंने पहले वीडियो में कहा था कि आपको पहले धीरे धीरे करना है, देन जब आप देखोगे कि आपका स्मूथनेस ठीक ठाक आ रहा है या फिर स्टेप ठीक ठाक बराबर हो रहा है, देन आप थोड़ा थोड़ा स्पीड बढ़ाना। पहले ही स्पीड से करने की कोई ज़रूरत नहीं है, शायद आपकी बॉडी में चोट भी लग सकता है, ठीक है। जब आप घुमाते हुए देखोगे कि डंडे का किसी भी हिस्सा, चाहे ऊपर वाला हिस्सा हो या फिर नीचे वाला हिस्सा, वो बॉडी के पास आ रहा है, पैर के या फिर सर के पास आ रहा है, तब आपको समझना है कि आपका कहीं पर भी गलती हो रहा है। इसीलिए किसी भी कोई भी हिस्सा जो है वो आपके बॉडी के पास आ रहा है, ठीक है। तो वो आपको फॉलो करके पहले, इसीलिए मैं कह रहा हूँ आपको पहले धीरे धीरे प्रैक्टिस करना है, उसके बाद आप स्पीड बढ़ा सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस यही वीडियो था। अगर आप इस वीडियो से सीख पाए हो कि लाठी को एक हाथ से figure eight spin कैसे किया जाता है, देन वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो देन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। अगर आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करना चाहते हो, मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हो, देन डिस्क्रिप्शन पर मेरा इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ पे मुझे फॉलो कर लीजिएगा। मैं वहाँ पर, पर सारे मैसेजेस का रिप्लाई करता हूँ। तो आप लोगों से मैं फिर मिलूँगा मेरे अगले एक वीडियो के लेसन में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।